हत्म हुआ इंतिजार आ गई हाईड्रोजन ट्रेन चलने की तारी दिसमबर 2023 में भारत में दोडेगी बिना तेल बिजली वाली ट्रेन रेल्वे ने फिक्स किये आट रूट हाईड्रोजन ट्रेन का नाम होगा वंदे मिट्रो रेलवी ने बड़ी खुश खबरी देते हुए बताया कि भारत ने इसी साल दिसंबर से हाइड्रोजन ट्रेने दोड़ेंगी यानि कि बिना बिचली बिना डीजल के इस्तिमाल के ट्रेन चलाने का सपना 2023 में ही पूरा हो जाएगा रेलवी ने हाइड्रोजन ट्रेन का नाम बंदे मिट्रो रखा है जिसे मेक इन इंडिया और स्वदेशी रूप से डिजाइन किया गया है सरकार ने हाइड्रोजन ट्रेन या कहे तो बंदे मिट्रो को लेकर इक खास प्लैनिंग की है Hydrozen 4 Heritage नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया है जिसके तहत UNESCO की आठ वर्ल्ड हेरिटेज रूट्स पर इन ट्रेनों को चलाय जाएगा पहले चरण में Hydrozen Train को माथिरान हेल, दार्जिलिंग हिमालेयन, कालका शिमला, कांग्रा घाटी, विल्मोरा वगई, महुपताल पानी, नीलगीरी माउंटिन ड्रेलवे और मारवाड देवगण मडरिया पर Hydrozen Train चलेंगी इसके बाद वंदे मेट्रू को दूसरे रूट्स पर भी चलाने का प्लान है, देश में ग्रीन एनरजी को बढ़ावा देने के लिए इंडरेन ड्रेलवे Hydrozen Train चलाने जा रही है, अभी तक भारत में डीजल और बिजली के सहारे Train चलती थी, लेकिन अब देश में पहली बा Hydrozen से चलने वाली Train नी दोड़ेंगी। इस ट्रेन से धुआ नहीं धाप और पानी निकलता है, Hydrozen Train बाकी ट्रेनों के मुकाबले बहुत कम शोर करती है, जबकि इसकी स्पीड 160 किलोमेटर प्रती घंटा तक हुई, Hydrozen Train के रेंज 1000 किलोमेटर की होगी और किवल 20 मिनट में फ्यूल भरा जा सकता है, Hydrozen Fuel Energy दूसरे इस ट्रेन के मुकाबले काफी जादा होती है, एक किलो Hydrozen साने 4 लीटर डीजल के बराबर होती है, देश की Northern Railway Workshop में Hydrozen Fuel Based Train का प्रोटोटाइप तयार किया रहा है, जिसका परिक्षन हर्याना में सोनी पत्त जिन खंट पर किया जाएगा, अभी तक कीवल दुनिया के दो द 80 करोण का खर्ट, लेकिन एक्सपर्ट का मनना है कि भारत में इस ट्रेन को करीब 50 करोण में बना लिया जाएगा, अभी तक भारतवासियों ने विजली या फिर डीजल से चलने वाली ट्रेनों में सफर किया है, इससे पहले कोईले से ट्रेनों का संचालन होता था, लेकिन दिसंबर 2023 से भारत के लोग भी बिना बिजली और बिना तेल वाली रेल में सफर करेंगे, ब्यूरो रिपोर्ट एक भारत न्यूज